पूर्व केंद्रीय मंत्री ने बता दिया कि 2023 में होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी। कांग्रेस विधायक जयवर्धन ने साफ कर दिया है कि पार्टी के मुख्यमंत्री का चेहरा कमलनाथ ही होंगे। जयवर्धन के बयान के बाद कमलनाथ के विरोधियों की मंशा पर पानी फिर गया है। बता दें कि बीते कुछ दिनों से पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव और अजय सिंह के बयान के बाद कांग्रेस में कमलनाथ के नेतृत्व पर सवाल उठने लगे थे, जिसके बाद सीएम पद के चेहरे को लेकर घमासान मच गया था। अरुण यादव ने कहा था कि कांग्रेस में सीएम का चेहरा आला कमान ही तय करेगा, जिसके बाद अजय सिंह का समर्थन भी उनको मिला था। तो वहीं नेता प्रतिपक्ष ने कहा था कि ये बात पूरी तरह गलत है, 2023 का विधानसभा का चुनाव कमलनाथ के नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा। वहीं कमलनाथ ने यह साफ कर दिया है कि कांग्रेस में उन्हें किसी पद की जरूरत नहीं है, madhya pradesh का भविष्य सही हाथों में देना है, जिसके लिए वे काम कर रहे हैं। विधायक जयवर्धन सिंह के बयान के कांग्रेस में चल रहे सीएम पद को लेकर घमासान पर अंकुश लग गया है।